पहलों को पताना चाहूंगा थी आज हम लोग 31 जुलाई 2026 को 11 बजे जो लोग से वायुक पे LTGIC, प्रवक्का GIC, फंडि सिप्षादिकारी का नया विग्याफॉन और LTGIC 2018 की 33 सुची को लेकर आंदोलन करने का अदास किये थे, आज इंद्र भगवान की 80 मनुकंपा से भैंकर बारिश हुई, मौसम सुहाना था, सुहाना सफर और यह मौसम हसी हमें डर है, कि हम हो न जाएं कहीं, लेकिन हम खोएं कहीं नहीं, हम एक नौकरी की तलास में लोग से वायुक पर पहुचे और वहां पर हमने ग्यापन दिया, आप देख सकते हैं, कि इस ग्यापन को जो है, लोग से वायुक पर हमने रिसीट कराया, इस समय जो है, आज लोग से वायुक पर कोई भी सक्षम प्राधिकारी के मौजूद ना रहने की वज़ा से, हमारी किसी से आज वार्ता नहीं हो प आज असपस्ट जो है, इस्तिती लोग से वायुक द्वारा नहीं की गए, हम लोग को वही से पता चला कि अपर सिख्षा नियसक राज्की है, अपने आफिस में मौजूद है, तो हम लोग क्यों कि संकच आर्ता विवात का जो जिन लगातार चला आ रहा है, लगवक कई साल से जिसके कारण राज्की एंटर कालेज और एंटी जी आइसी की फर्ती नहीं निकाली जारी हो, एक जो है, आरूप लगाकर लोग से वायुक द्वारा और इसमें नौजवान पिरुद्यारों को पहकाने की साजिस्त में सामिर लोग से वायुक और निरसाल है, इसलिए इस कच आरता विवाद का वो जिन्न क्या है और उस जिन्न का समाधान कब होगा, क्या होगा, कैसे होगा, तो आज एडी राज्कीय साहब ने जो बताया है कि हमने इस पर लगातार हम काम कर रहे थे और जो है, लगातार ACS दीपक कुमार जी से इस पर मिटिंग हो रही है, प्रत एडी राज्कीय महुदय का ने कि हमने एक बहुत बड़ा काम किया कि हमने समकच आहरता विवाद में समकच का सब्सको धादिया, जो हम लोग रिपोर्टिंग कर रहे हैं, और जो देने वाल है सासन को समकचता सब्सका समापन कर दिया गया है, और उसने यह अस्थापिद क विश्य विद्याले से जो भी डिग्री होगी वो डिग्री मांदे रहेगी बस तुछी द्वारा स्थाफिक विश्य विद्याले हो यानि अब समकच्छ अर्ता विवाद का समाधान लगबग लगबग उनके कथनों के अनुसार समाध कुछुका है अंतिम चल्ण में है सबसे बड़ी बात आज मैं आप लोगों को बता दूं कि एक बहुत बड़ी सुशना मिली है एडी राजकिय साथ के द्वारा की लगबग 9 से 10 हजार पद यह बहुत बड़ी बात है मैं उत्तर प्रदेश के नौजवान विरुजगारों को बताना चाहूंगा जो उत्तर प्रदेश के लगबग 20 लाक फीड विरुजगार की 9 से 10 हजार पद का अधियाचन उत्तर प्र अधिये हमने ऐसे ही फौरी तोर पर उन्से पूचा कि अगर आप कह रहें कि बहुत जल्द समस्या का समधान होने जारा तो क्या 15 अगरस्त को हमको बिरुजगारी से आजा दिमें जाएगी तो उन्होंने मुश्कुरा के जवाब दिया कि हो सकता है कि इससे पहले भी है तो यकीन जानी है मुश्कर परदेश के नौजवान विरुजगार भाईयों बेहनों से अपील करूंगा और यह पताना चाहूंगा या अज एक बड़ी सफलता प्रतियों के चाहत रोचाने पाई है कि हमने समकष अहरता विवाद का जो समाधान का मामला है वो लगबग एक रिपोर्टिंग जो है सासन के तुवारा लोग से वायोग को भेजी जाएगी जिस आधार पे लोग से वायोग LTGIC और GIC प्रवक्ता का नया विग्यापन जारी करेगा इसके लिए थोड़ा सा आपको साथ देना पड़ेगा मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की कोशिस करिएगा हम एक साथ एक साथ एक जगा मिलक साथ लडाई लड़ेंगे और हमें उम्मीद कि LTGIC और GIC प्रवक्ता कर नया विग्यापन हम बहुत जल्द हासिल कर लेंगे उत्तर प्रदेश लोग से वायोग से जैसा कि आज लोग से वायोग में जो हमारा कारेकरम था उस कारेकरम के नहीं हो पाई को कि सक्षम प्राविकारी के नहीं रहने की वज़े से मुलाता संभाव नहीं हो पाई थोड़ा मौसं भी आज अजीब मिजादा खाग लाता है इसलिए हम लोगों ने पासला किया है कि पांच कारी को पांच अगस्त को मैं उत्तर प्रदेश के नौजमान व पांच अगस्त को एक पार फिर से हम उत्तर प्रदेश लोग से वायोग पर ठीक ही 11 बजे पहुंचेंगे जिसमें आपको आना बेहत जरूरी है क्योंकि अगर आप नहीं आएंगे तो हम कमजूर हो जाएंगे हमारी जो ताकत है वो आपकी बदौलत है एक एक लोग मिलकर कटम बढ़ा करें साथ अगर चलेंगे तो यह बहुत बड़ा कारवा बन जाएगा और हमें इसकी सफ़ता मिलेगी तो मैं उत्तर प्रदेश के नौजवान विरुजगार भाईयों बहनों से अफ्मिल करूंगा है मेरे भाई है मेरे भेर आप अगर इस अलाहपात की मुकदफ जमी पर मौजूद हैं हैं यहाँ पर और एक नौकरी पाने के ख़वाईश रखते हैं सोचते हैं कि हमें एक नौकरी चाहिए पहले नौकरी मिलेगी तो फिर नह पेंसन हो पुर्याने पेंसन पर भी बात हो जाएगी लेकिन पहले नोकरी मिलने देजिए उस नोकरी को पाने की कोशिश में जो है आपको हमारा साथ देना पड़ेगा आपको आना पड़ेगा हम पांच अगस्त को उत्तर प्रदेश लोग से वायुक परी 11 बजे फिर मौजूद होंगे हमारा सवाल फिर वही होगा कि ल निकालेंगे एल्टी जी आइसी तो आजर अठारा कि तिर्तियों सूची आखिर कब निकालेंगे खंड सिक्षादी कारी की भरती आखिर कब निकालेंगे यह हमारा वही सवाल है इस सवाल का जवाब उत्तर प्रदेश लोग से वायुक से प्राप्त करने की कोशिश होगी जो समकर्च शाहरता विवाद की बात थी उसका उस सवाल का जवाब एडी राजकिया परशिक्षादी सकराजकी है से आज हम लोगों ने ले लिया है उस प्रस्र का समाधान हो चुका है अब थोड़ा सा जो है मेरे भाई बिलकुल करीब हैं हम अपनी जीत के बिलकुल जिन्दगी को बुजर बसर करने की कोशिश करेंगे आप हमारे साथ आए कदम से कदम मिलाकर एक ताकत के साथ पांच अगस्त को लोग सेवा युगपट ठीके ग्यारा बजे ताकि हम LTGIC और GIC प्रवक्ता का नया बिग्यापन निकाल सके और निकलवा सके ताकि जो हमारे अर्मान है जो हमारे सपने है जो हमारी ख्वाइसे है उन ख्वाइसों को फूला कर सके और अपने जिन्दगी को सुपून से जीने की कोशिश कर सके बहुत बहुत धन्नवाद मैं विक्के खांट परगेसा तेक प्रवक्ता करते हुए